Good morning students, I hope you will be fine. Today I will start chapter number 2, How do organism reproduce of class 10th. कि जो organism होते हैं वो कैसे रिप्रोड्यूस होते हैं, कैसे उनके अंदर Reproduction होता है। Reproduction का मतलब होता है production of new, production of offspring, ठीक है, कि जो ऑफ स्प्रिंग का प्रोडक्शन होना मतलब बच्चों का जन्म होना, तो उसको बोलते हैं reproduction. The production of new generation of individual of the same species that are physically independent of their parents, ठीक है, कि Reproduction का मतलब होता है कि न्यू जनरेशन का प्रोडक्शन होना और सेम स्पीसीज, ठीक है, जैसे कि एक ह्यूमन बीइंग है वो किसको बर्थ करेगा, एक ह्यूमन बीइंग ही देगा वो, ठीक है, बर्थ करेगा, मतलब ये नहीं है कि किसी दूसरे एनिमल को वो रिप्रोड्यूस करेगा, ठीक है, तो अपने ही जैसी स्पीसीज़ को प्रोडक्शन करना उसको बोलते हैं reproduction. Reproduction are of two types, asexual reproduction and sexual reproduction. तो मैं आपको इस पार्ट में Asexual Reproduction को एक्सप्लेन करूँगी। Asexual Reproduction बोलते हैं जिसमें सिर्फ सिंगल पेरेंट involve होता है, जिसमें मेल और फीमेल दोनों parents ही नहीं involve होते, सिर्फ इसमें एक सिंगल पेरेंट involve होता है और उससे ही Reproduction होगा, उनका उससे ही जो ऑफ स्प्रिंग है उनका प्रोडक्शन होगा, तो उसको बोलते हैं asexual reproduction. Asexual reproduction, the production of offspring by a single parent without fusion of gametes, ठीक है, जो Asexual Reproduction किसको बोलते हैं कि जो ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस होंगे, ठीक है, वो सिर्फ एक सिंगल पेरेंट से ही इवॉल्व होंगे, ठीक है, और उसमें कोई फ्यूज़न नहीं होगा, गेमीट्स वगैरह उन वो फ्यूज़ नहीं होंगे, ठीक है। Asexual reproduction occur in many ways like, देखो Asexual Reproduction जो है वो बहुत सारे वेज में होता है, जैसे कि fission, fragmentation, regeneration, budding, spore formation, vegetative propagation और टिश्यू कल्चर। तो मैं आपको जो एक्सप्लेन कर रहा हूँ वो है फिजन। फिजन क्या होता है? फिजन का मीन्स होता है कि जो organism है उसकी जो बॉडी है उसका स्प्लिट होना, ठीक है, उसको बोलते हैं फिजन। और फ्यूज़न क्या होता है? फ्यूज़न का मतलब होता है जो गैमेट्स हैं उनका आपस में कंबाइन होना, ठीक है। फ्यूज़न का मतलब होता है ब्रेकडाउन, ठीक है, और जो फ्यू जो फ्यूज़न होता है F U S I O N, fusion का मतलब होता है कंबाइन, जो गैमेट्स होते हैं उनका आपस में फ्यूज़ हो जाना, ठीक है। तो जो फिजन होता है वो उसके अंदर जो फिजन होता है वो Asexual Reproduction में आता है, और जो फिजन होता है वो काफ़ी सारे एनिमल के अंदर होता है। फिर है fission, the splitting of unicellular organism into two or more than two separate daughter cells. कि फिजन किसको बोलते हैं कि एक यूनिसेलुलर organism जो है वो अपनी बॉडी को स्प्लिट करता है, ब्रेक डाउन करता है इक्वल हाफ्स में, टू या फिर टू से ज़्यादा डॉटर सेल में डिवाइड होता है, तो उसको बोलते हैं फिजन, ठीक है। जो फिजन हमारा होता है, fission are of two types, binary fission and multiple fission. जो organism अपनी बॉडी को टू पार्ट्स में डिवाइड करता है इक्वली उसको बोलते हैं binary fission, और multiple fission जो organism अपनी बॉडी को टू से ज़्यादा पार्ट में डिवाइड करता है, स्प्लिट करता है, उसको बोलते हैं multiple fission. तो बाइनरी जो फिजन होता है The fusion of single parent cell result in the formation of two new unicellular organism. Uh, binary fission occur in unicellular organism like amoeba, paramecium, Leishmania, kala kala azar, ठीक है, जो कॉज करता है काला अज़र। तो देखो जो बाइनरी फिजन होता है इसमें क्या होता है कि जो single parent होता है, एक single parent है तो उसकी जो बॉडी है वो टू पार्ट्स में स्प्लिट होती है, डॉटर सेल में स्प्लिट होती है, तो उसको बोलते हैं binary fission. जो organism अपनी बॉडी को सिंगल, मतलब organism जो है, जो single parent होता है, जो अपनी बॉडी को टू पार्ट्स में स्प्लिट करता है, ब्रेक डाउन करता है इक्वल हाफ्स में, उसको बोलते हैं binary fission. और जो binary fission होता है वो मोस्टली यूनिसेलुलर organism में होता है, जैसे Amoeba, Paramecium, इन सब में। तो देखो इसमें जैसे कि Amoeba है, Amoeba का जो आउटर मोस्ट लेयर होता है उसको सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं, और जो इसके अंदर लिक्विड है, ये फ्लूइड होता है, उसको बोलते हैं साइटोप्लाज्म, और इसमें न्यूक्लियस होता है। तो सबसे पहले जो Amoeba होता है, सबसे पहले उसका क्या होता है, न्यूक्लियस जो है वो डिवाइड होता है। मतलब जो Amoeba है उसमें Reproduction कैसे होता है कि उसकी जो बॉडी है वो ऐसे इलोंगेट होएगी, ठीक है, ऐसे इलोंगेट होएगी, और जो न्यूक्लियस होता है वो भी थोड़ा इलोंगेट होएगा ऐसे, ठीक है। तो सबसे पहले जो न्यूक्लियस होता है वो उसका ब्रेक डाउन होगा। देखो जो न्यूक्लियस है वो जो एक न्यूक्लियस है, अगर एक होता है तो उसको न्यूक्लियस बोलते हैं। जब ये डिवाइड हो जाएगा तो ये टू न्यूक्लियस न्यूक्लियाई बन गई, ठीक है, तो टू न्यूक्लियाई बन गई। फिर उसके बाद जो ये Amoeba है, फिर इसका जो साइटोप्लाज्म है ये भी डिवाइड हो जाएगा, तो ये क्या बन गए, टू डॉटर न्यूक्लियाई हो गए, मतलब टू डॉटर सेल बन गए Amoeba के, ठीक है। तो जो organism, जो single parent अपनी बॉडी को टू पार्ट्स में, टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड करता है, उसको बोलते हैं binary fission होता है। और binary fission क्या है, Asexual reproduction होता है, क्योंकि इसमें एक single parent involve हो रहा है, मतलब Amoeba involve हो रहा है। और इसमें क्या होता है, सबसे पहले जो है न्यूक्लियस जो है वो डिवाइड होता है, उसके बाद साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है। इस तरह के एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं कि जो Amoeba है, मतलब उसमें जैसे कि आपको दिया हुआ है, तो कई में क्या है, साइटोप्लाज्म को पहले डिवाइड कर दिया, और कुछ में जो है जो जो इसमें करेक्ट ऑप्शन होता है वो सबसे पहले जो है वो न्यूक्लियस डिवाइड होता है, उसके बाद फिर साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा। देखिए यहाँ पे डायग्राम में Asexual reproduction by binary fission in amoeba. देखो इसमें Asexual reproduction हो रहा है, मतलब single parent involve हो रहा है, और इसमें कौन सा फिजन है, binary fission, जो कि Amoeba में होता है। तो सबसे पहले देखो जो Amoeba है उसका जो सेल, जो न्यूक्लियस है वो क्या हुआ है, इलोंगेट हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद जो न्यूक्लियस है वो डिवाइड हो गया, न्यूक्लियाई बन गई, और उसके बाद फिर साइटोप्लाज्म जो है वो डिवाइड हुआ है, ठीक है। ये क्या है, टू डॉटर न्यूक्लियाई या टू डॉटर सेल। या फिर क्या है हमारी Paramecium स्लीपर लाइक स्ट्रक्चर होता है। तो देखो इसका भी न्यूक्लियस सबसे पहले क्या है, इलोंगेट हुआ है, उसके बाद फिर साइटोप्लाज्म जो है वो डिवाइड हो गया है, वो स्प्लिट हुआ है। तो इसमें जो Paramecium और जो Amoeba है उसमें binary fission होता है, और binary fission जो है वो Asexual reproduction में होता है, मतलब single parent involve हो रहा है। अब binary fission and multiple fission में डिफरेंस, It result in the production of two individual. देखो जो binary fission होता है उसमें टू डॉटर सेल जो है वो डिवाइड, वो उनका प्रोडक्शन होता है। It occur under favourable condition. ये जो Reproduction होगा मतलब Amoeba में जो टू डॉटर सेल ये डिवाइड हो रहे हैं, बाइनरी जो फिजन हो रहा है, ये सिर्फ फेवरेबल कंडीशन में ही होगा। अगर अनफेवरेबल कंडीशन नहीं है तो Reproduction नहीं होगा। Nucleus of parent cell divide only once to form two nuclei. देखो सबसे पहले जो न्यूक्लियस होता है वो डिवाइड होगा और उनका क्या बनेगा, टू न्यूक्लियाई बनेंगे, क्योंकि अगर सिंगल है तो न्यूक्लियस और अगर एक से ज़्यादा है तो न्यूक्लियाई, मतलब प्लूरल जो वर्ड है। तो जो न्यूक्लियस होता है पेरेंट सेल का सबसे पहले वो डिवाइड होगा, वो न्यूक्लियाई बनेंगे। Then cytoplasm divide after nuclear division, उसके बाद फिर साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा। देखो यहाँ पे सबसे पहले जो साइटोप्लाज्म न्यूक्लियस है वो इलोंगेट हुआ, फिर न्यूक्लियस ही डिवाइड हुआ, then उसके बाद फिर साइटोप्लाज्म जो है वो डिवाइड हुआ। No part of parent body is left useless, ठीक है, इसमें जो पेरेंट की जो बॉडी है वो नहीं बचेगी, मतलब यूजलेस नहीं होगी, ठीक है। तो इसमें क्या है, ये हमारा जो आपको याद रखना है, जो Asexual Reproduction हो रहा है वो binary fission में किसमें हो रहा है, Amoeba में, Paramecium में, Leishmania, इन सब में हो रहा है। फिर अब मैं multiple fission को पहले एक्सप्लेन करूँगी, फिर इसका डिफरेंस बिटवीन आपको तब जाके समझ आएगा। Multiple fission, the splitting of parent cell into several time, several times into many daughter nuclei या फिर cell. Multiple fission occur in malaria parasite Plasmodium. ठीक है, देखो जो multiple fission होता है इसमें क्या होता है, जो पेरेंट का जो सेल होता है वो काफ़ी टाइम जो है वो डिवाइड होता रहता है और वो बहुत सारे डॉटर सेल जो है वो बना लेता है, फॉर्म कर लेता है। तो जो multiple fission होता है ये किसमें होता है, एक पैरासाइट होता है Plasmodium, जो हमें मलेरिया कॉज करता है, ठीक है। तो मलेरिया जो है हमें फीवर होता है, उसमें शिवरिंग वगैरह होती है, तो उसमें कौन सा फ्यूज़न होता है, multiple fission. तभी तो मतलब वो अपना इफेक्ट जो है वो इतने जल्दी करता है, शिवरिंग वगैरह होती है, क्योंकि जो उसके ऑफ स्प्रिंग है, जो उसकी प्रोजेनी है वो काफ़ी नंबर में बना लेता है, मतलब उसके अंदर जो Reproduction होता है वो Asexual Reproduction होता है और वो भी, अ, multiple fission होता है। तो देखिए अगर ये क्या करता है इसमें, अ, एक जो, जो हमारा binary fission होता हो रहा था उसमें ब-, फेवरेबल कंडीशन चाहिए तभी वो Reproduction करेगा। लेकिन जो हमारा, अ, ये है, अ, multiple fission जो इसमें मलेरिया कॉज करता है, जो ये, अ, Plasmodium, इसमें क्या होता है, अगर इसके पास अनफेवरेबल कंडीशन है तो ये अपने सेल के चारों तरफ एक सीस्ट फॉर्म कर लेगा, ठीक है, जो क्या है एक प्रोटेक्टिव लेयर है। और जब फेवरेबल कंडीशन होगी तो वो जो सिस्ट है उसको रिमूव करेगा और ये फिर ब्र-, ब्रस्ट हो जाएगा, इसके जो सेल मेम्ब्रेन है ब्रस्ट हो जाएगा और इससे जो प्रोजेनी है वो ब्लड स्ट्रीम में, अ, पहुँच जाएगी।
देखिए ये क्या है, Reproduction बाय binary fission. इसमें क्या है, ये न्यूक्लियस है, ये साइटोप्लाज्म है और सेल है, और जो इसके ये पिंक सी जो आउटर मोस्ट जो लेयर है ये क्या है, सिस्ट है। फिर इसमें जो है ये जो सेल है वो डिवाइड होता रहेगा, मतलब Reproduction होएगा, multiple fission होता रहेगा और इसमें बहुत सारी जो प्रोजेनी है वो फॉर्म हो जाएगी। और फिर क्या है, अगर इसके पास जब फेवरेबल कंडीशन आएगी तो ये जो सिस्ट है इसके चारों तरफ जो आपको दिख रही है ये ये सिस्ट जो है इसको रिमूव करेगा और जो सेल मेम्ब्रेन है ये क्या हो जाएगी, देखो वॉल ऑफ सिस्ट ब्रोकन, जो सिस्ट होगी वो ब्रोक हो जाएगी और इससे जो प्रोजेनी है जो ये ये क्या हो जाएगी, ब्लड ब्लड स्ट्रीम में जाएगा और इससे फिर वो अपना शो करेगा, मतलब मलेरिया कॉज होगा उससे हमें। फिर है Fragmentation, जो सेकंड है asexual reproduction. Fragmentation, organism reproduce by breaking their body into small pieces, each pieces is called a fragment. देखो जो organism होता है वो अपने बॉडी को स्मॉल पीसेस में ऐसे ब्रेक डाउन करता है, तो जो ये पीसेस होते हैं उनको बोलते हैं फ्रेगमेंट्स, मतलब फ्रेगमेंट्स में अपने बॉडी को डिवाइड करता है। These fragments grow into new individual and mode of reproduction is called fragmentation. ठीक है, फिर जो ये एक फ्रेगमेंट्स होता है या काफ़ी हद तक ग्रो होएगा अपने parents की तरह ही, और फिर क्या है ये भी एक अपने parents की तरह ही Reproduction करेगा। तो ऐसे प्रोसेस को या ऐसे Reproduction को हम Fragmentation बोलते हैं। ठीक है, मतलब क्या है कि जो हमारा organism है, एक organism अपनी बॉडी को स्मॉल पीसेस में ब्रेक डाउन करेगा और फिर जो ये स्मॉल पीसेस है इसको हम फ्रेगमेंट बोलते हैं। फिर जो ये फ्रेगमेंट है ये काफ़ी हद तक ग्रो होएगा अपने parents की तरह ही और फिर ये भी इस तरीके से Reproduction करेगा। तो ऐसे Reproduction को बोलते हैं Fragmentation. जो Algae में Spirogyra में ही काफ़ी कॉमन होता है। ठीक है, Fragmentation के जो Spirogyra होती है एक Algae है, उसमें क्या होता है, उसमें वो फ्रेगमेंट्स में ही अपनी बॉडी को डिवाइड करती है। फिर जो थर्ड है हमारा वो है Regeneration. The ability of an organism to regenerate its lost part of the body. Regeneration is common in lower plants, algae, fungi, etc. and animals, hypha, planaria, sponge, spiro, spirogyra, algae और hypha of Mucor fungi. देखो जो हमारा Regeneration होता है उसमें क्या होता है, एक organism की बॉडी के अंदर ऐसी एबिलिटी होती है कि अगर उसकी बॉडी में से कोई पार्ट जो है वो लॉस्ट हो जाता है तो वो दोबारा से वो रीजनरेट हो जाता है। ठीक है, तो ऐसे Reproduction को हम क्या बोलते हैं, Asexual Reproduction, जो कि Regeneration का पार्ट है। तो इसमें क्या है, जैसे कि planaria है, तो जो planaria है अगर उसके फॉर एग्जांपल यहाँ से जैसे कि ये पार्ट जो है वो लॉस्ट हो गया है, ठीक है, तो ये कंप्लीट जो है वो कंप्लीटली रीजनरेट कर लेगा अपने पार्ट को, ठीक है, और कम्प्लीटली planaria बन जाएगा। ठीक है, जैसे कि काफ़ी कॉमन होता है स्टार फिश में और लिजर्ट वगैरह में भी, अगर लिजर्ट की जो टेल होती है अगर वो बाय चांस ब्रेक हो गई तो उससे मतलब वो रीजनरेट होती है उसके सेल्स। ठीक है, ऐसे हमारे स्किन के सेल्स भी काफ़ी होते हैं, उनमें भी Regeneration होता है। तो ऐसे organism जिसकी बॉडी के अंदर ऐसी एबिलिटी होती है कि वो अपने जो बॉडी का जो पार्ट है अगर वो लॉस्ट हो गया है उसको दोबारा से वो रिजनरेट कर सके तो उसको हम बोलते हैं Regenration, जो कि काफ़ी कॉमन होता है Lower plant में, Algae और fungi में, और काफ़ी एनिमल में Hydra, planaria या sponge वगैरह, ये क्या है, Regenration करते हैं, इनकी बॉडी में Regenration होता है। फिर उसके बाद है Budding, the production of new individual from an, फिर है Budding, the production of new individual from an outgrowth of the parent body, parent budding occur in yeast, protozoan and lower animal hypha, syllis, salpa etcetera. देखो जो पेरेंट की जैसे बॉडी है, ठीक है, जो parents की बॉडी होती है उसके बॉडी के अंदर ऐसी एबिलिटी होती है, या फिर उसकी बॉडी से जो parents की बॉडी होती है उनमें आउटग्रोथ होती है उसकी बॉडी में, जैसे कि एक बर्ड की फॉर्म में इस तरीके से, ठीक है। तो ये जो ये क्या है, ये बर्ड है, और फिर जो ये बर्ड है ये जब अपने parents से मतलब डिटैच हो जाएगी, फिर ये बर्ड भी क्या है अपने parents की तरह ही वर्क करेगी। मतलब देखो जैसे कि ये क्या है, Hydra है ये। तो इसमें कैसे होता है, Asexual Reproduction होता है, और Asexual Reproduction में Budding वाला होता है। तो देखिए ये क्या है, हमारा बर्ड है, इसमें टेंटिकल्स होते हैं जो मूवमेंट में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो जो parents की बॉडी है उसमें से आउटग्रोथ हो जाती है, तो आउटग्रोथ जो है वो ऐसे Budding लाइक स्ट्रक्चर होती है, और फिर जो ये बर्ड होती है ये काफ़ी हद तक ग्रो होएगी और अपने parents से जो है वो डिटैच हो जाएगी। फिर जो ये बर्ड होगा, जो न्यू Hydra है जो ये, फिर ये भी अपने parents की तरह ही ऐसे Reproduction करेगी। तो ऐसे Reproduction को हम क्या बोलते हैं, Asexual Reproduction, जो कि Budding में होता है। तो जो Budding in yeast, Fungus:Saccharomyces, देखो इसमें क्या हो रहा है, Budding, ये भी Budding इन Yeast में कैसे होता है, ये मैंने जो अभी आपको ऐसे डायग्राम दिखाया है ये Hydra में होता है, और जो ये Yeast में होता है कि इसमें क्या है, देखो ये Yeast है और फिर इसमें जो है ये क्या है, इसके parents की बॉडी में से आउटग्रोथ हुई है। मतलब सबसे पहले जो है वो न्यूक्लियस डिवाइड होगा, हर एक चीज़ में सबसे पहले न्यूक्लियस डिवाइड होगा, फिर देन उसके बाद साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा। तो देखिए बाईस दफ़ा जो Yeast के जो ये मतलब जो ये आउटग्रोथ हुई है अपने parents से डिटैच नहीं होती और ये एक branch like structure chain type से बना लेती है, फिर उसके बाद ये अपने parents से जो है वो डिटैच हो जाएगी, ठीक है। देखिए Budding इन Yeast, ये क्या है, न्यूक्लियस है और ये वैक्यूल है। तो सबसे पहले जो बॉडी में से क्या है, आउटग्रोथ होएगी parents की बॉडी में से, मतलब बर्ड जो डेवलप होएगी, तो सबसे पहले जो है वो न्यूक्लियस जो है वो इलांगेट होएगा। इलांगेट होने के बाद फिर जो न्यूक्लियस है वो डिवाइड होएगा, ठीक है, आउटग्रोथ होएगी देखो parents की बॉडी से, फिर उसके बाद जो है वो साइटोप्लाज्म में जो है वो डिवाइड हो जाएगा। तो बाज़ दफ़ा जो ये बर्ड जो है वो जो आउटग्रोथ हुई है parents की बॉडी से, वो अपने parents से अटैच रहती है और वो एक चेन टाइप बना लेती है। फिर उसके बाद वो क्या है, मतलब अपने parents से डिटैच हो जाएगी। फिर जो ये बर्ड है, जो ये ऑफ स्प्रिंग बने हैं इनके, जो ये बर्ड है, फिर ये बर्ड भी जब अपने parents से डिटैच हो जाएगी तो ये भी अपने parents की तरह ही वर्क करेगी, मतलब ऐसी Reproduction करेगी, Asexual Reproduction करेगी और Budding टाइप से करेगी। फिर उसके बाद है, तो देखिए ये क्या है, ये Hydra में हो रहा है, ये Budding जो है वो Hydra में हो रही है और जो Budding जो मैंने अभी डायग्राम दिखाया था वो Yeast में हो रहा है। फिर उसके बाद है Spore formation. A spore is a single cell reproductive structure that that detach from the parents and give rise, uh, and to form a new individual. देखो जो स्पॉर होता है वो एक सिंगल सेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है, ठीक है, जो parents से क्या होती है, डिटैच रहती है। तो जो Spore formation होता है वो कॉमन होता है Rhizopus, Mucor, Aspergillus, Penicillium etcetera. इन सब में क्या है, जो Spore formation होता है वो काफ़ी कॉमन होता है। देखो Spore formation जो है वो ब्रेड में भी हो जाता है, जैसे कि जब हमारा ब्रेड जो है वो स्पॉइल हो जाता है तो इसमें जो Spore formation होता है, ठीक है, तो Spore formation में वो अपना जो प्रोजेनी वगैरह है उसको डेवलप करते हैं। देखिए formation of sporangium and spore in fungus Rhizopus. ये किस, ये एक Fungus है और वो भी कौन से Fungus, Rhizopus, ठीक है। तो इसमें क्या है, देखो ये स्पोरेंजियम है जिसमें स्पॉर जो है फॉर्म होते हैं, और तो इस स्पोरेंजियम में क्या है, स्पॉर फॉर्म हो रहे हैं, ठीक है। जब ये स्पोरेंजियम पूरा स्पॉर से फिल हो जाता है, फिर जो ये स्पोरेंजियम है ये क्या हो गया, ब्रस्ट होएगा और इसमें से जो स्पॉर्स हैं वो निकल जाएंगे, ठीक है। और जो इसमें ये Root लाइक स्ट्रक्चर होता है ये है राइजोरियल हाइफा स्टॉलन, और जो इसमें ये, अ, stem से stem लाइक स्ट्रक्चर होता है वो होता है स्पोरेंजियोफोर। फिर नेक्स्ट है vegetative propagation in plants. In this method of propagation those plant which have lost their capacity to produce seed or produce non-viable seed, banana, seedless grapes, rose, uh, pineapple etcetera, such as root, stem, leaf और bud take part in vegetative propagation. देखो vegetative propagation क्या होता है कि कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनके जो एबिलिटी होती है, अ, या जो, अ, सीड प्रोडक्शन प्रोड्यूस करने की जो कैपेसिटी होती है वो लॉस्ट हो जाती है, या फिर सीड जो है वो नॉन विएबल होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में फिर हम क्या करते हैं, उसको वेजिटेटिव प्रोपिगेट किया जाता है। जैसे बनाना जो है वो सीडलेस फ्रूट है, ठीक है, या ऐसे बहुत सारे प्लांट्स हैं जैसे रोज़ वगैरह है, तो उसमें क्या होता है वो वेजिटेटिव प्रोपिगेशन होता है। पोटैटो वगैरह होता है, ऑनियन होता है, अनियन वगैरह होता है, तो उसमें क्या है उसमें vegetative propagation होता है कि मतलब जो ओल्ड पार्ट होता है उसको अगर हम आ, क्या करें, लगाएं उसको ज़मीन में, तो उससे जो है वो पूरा प्लांट जो है वो प्रोपेगेट हो जाएगा, ठीक है। मतलब वेजिटेटिव पार्ट से पूरा जो प्लांट है वो प्रोपेगेट हो जाना। वेजिटेटिव किसको बोलते हैं, जो ओल्ड पार्ट है, जो जिसके अंदर ऐसी एबिलिटी नहीं है कि वो जो मतलब सीड जो है वो प्रोड्यूस कर सके, तो फिर उससे पूरा जो प्लांट है वो प्रोपेगेट होता है। तो ऐसे Reproduction को हम क्या बोलते हैं, Sexual Reproduction, और वो भी vegetative propagation के से होता है। तो जैसे कि हमने देखा है कि जो अगर हमें जैसे जो रोज़ होता है, अगर रोज़ का हम stem कट करके उसको ज़मीन में लगाएं तो वो जो रोज़ कम्प्लीटली जो प्लांट है वो रेडी हो जाएगा। तो मतलब क्या है कि वो प्रोपेगेट हुआ है पूरा कंप्लीट प्लांट। वैसे ही अगर हम जो मनी प्लांट होता है, अगर उसका stem कट करके उसको लगाएं ज़मीन में, तो उससे जो मनी प्लांट है वो कम्प्लीटली प्रोपेगेट हो जाएगा। Some natural method of vegetative propagation. देखो कुछ ऐसे नेचुरल मेथड होते हैं जिससे वेजिटेटिव प्रोपिगेट हो जाता है, मतलब जो पूरा प्लांट है वो प्रोपिगेट हो, हो जाता है। Modified tubulus tuberous roots can propagate sweet potato. देखो जैसे कि स्वीट पोटैटो है, उसका जो ट्यूबुलर जो Root होता है वो इतना मॉडिफाई हो जाता है कि वो किसके मतलब पूरा प्रोपिगेट हो जाता है। The bud present on the root guava, जैसे कि जो गुआवा का जो बर्ड होती है उससे भी जो पूरा जो फ्रूट है वो प्रोपिगेट हो जाएगा। Underground modified stem such as rhizo Rhizopus, ginger, water hyacinth etcetera. तो इससे जो अंडरग्राउंड जो stem होता है उससे जो आ, मतलब जो वाटर हाइसेंथ वगैरह है, जो वाटर में जो वीड पाई जाती है, तो उससे वो क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। मतलब ये नेचुरल मेथड होते हैं, ठीक है। Some plant develop adventitious bud on their leaves, example Bryophyllum. देखो ऐसे कुछ प्लांट होते हैं जिनकी जो leaves है उनमें मतलब बर्ड वगैरह तो होती नहीं, लेकिन जो उनकी leaves होती हैं उनके मार्जिन पे क्या हो जाती है, बर्ड जो है वो ग्रो होना शुरू हो जाती है, और फिर जब वो कम्प्लीटली ग्रो हो जाती है फिर वो फॉल ऑफ हो जाएंगे और उससे फिर दूसरा जो प्लांट है वो ग्रो हो जाएगा, मतलब वो प्रोपिगेट हो जाएगा। तो ये काफ़ी कॉमन है, जो लीव से होता है वो है ब्रायोफाइलम। दिखना ही है, ब्रायोफाइलम का लीफ है, ठीक है। इसमें क्या है, ये इसके मार्जिन पे जो बर्ड है वो ग्रो होना शुरू हो गए, और जब ये कंप्लीट ग्रो हो जाएंगे तो फिर ये फॉल हो जाएंगे, फॉल ऑफ हो जाएंगे और से जो प्लांट है वो ग्रो हो जाएगा, वो मतलब प्रोपिगेट हो जाएगा। तो जो लीव से प्रोपिगेशन होता है वो है ब्रायोफाइलम। तो जो ये सब हैं, ये सब क्या है, हमारे नेचुरल मेथड होते हैं प्रोपिगेट होने के। उसके बाद है artificial method of vegetative propagation. लेकिन ऐसे बहुत सारे मेथड होते हैं मतलब आर्टिफिशियली जिसे हम प्रोपिगेट कर सकते हैं। जैसे CUTTING, अगर हम रोज़ का या Sugarcane का, ग्रेप्स वगैरह का अगर हम इन सब का stem लगा दें कट करके, तो उससे जो प्लांट है वो प्रोपिगेट हो जाएगा। उसके बाद जो LAYERING होती है वो काफ़ी कॉमन होती है Jasmine में, और जो GRAFTING होती है वो स्वीट ऑरेंज में, Grape fruit में, और गुआवा वगैरह में जो GRAFTING होती है वो काफ़ी कॉमन होती है। तो ये सब क्या है, तीनों के तीनों जो CUTTING है, LAYERING है या फिर GRAFTING है, वो Artificial मेथड होता है प्रोपिगेट करना। जैसे Vegetative propagation by LAYERING, देखो जो वेजिटेटिव प्रोपिगेट होएगा, मतलब जो प्लांट है वो प्रोपिगेट हो गया तो वो LAYERING से होगा। मतलब जो जैसे एक प्लांट है तो उसकी जो ब्रांचेज है वो ऐसे हमने क्या कर दी कि रिंग से हमने उसको नीचे कर दिया, तो उसमें क्या हो जाएगा, जो रूट्स वगैरह हैं वो डेवलप होनी शुरू हो जाएंगे और से जो दूसरा प्लांट है वो ग्रो होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह के मेथड को हम क्या बोलते हैं, LAYERING, ठीक है। और जो LAYERING होती है वो Jasmine वगैरह में काफ़ी कॉमन होती है। और ये हमारा जो आर्टिफिशियल जो मेथड होता है प्रोपिगेट करने का वो है GRAFTING. जो लास्ट है वो GRAFTING है। तो GRAFTING में क्या होता है, एक का सायन होता है और इसका एक का स्टॉक होता है, ठीक है। मतलब जो सायन होता है और फिर जो स्टॉक होता है उसको थ्रेड से फिर क्या करते हैं, टाई करते हैं और उससे फिर हमारा मतलब ये GRAFTING वाला मेथड है, ठीक है। तो GRAFTING में हमारे जो टू पार्ट पार्टिसिपेट करते हैं, सायन एंड स्टॉक। तो सायन कौन सा होता है, it is the upper most part of composite grafting part. देखो जो हमारा ऊपर वाला पार्ट होता है उसको सायन बोलते हैं and it is the basal part on which grafting is done. और जो नीचे वाला पार्ट होता है उसको सायन बोल, स्टॉक बोलते हैं, sorry. It is a shoot system with desire desired character. देखो ये हमारा जो सायन होता है वो हमारा शूट वाला सिस्टम होता है, मतलब उसमें के अंदर डिज़ायर कैरेक्टर्स होते हैं, डिज़ायर ट्रेट लिखा है ना तो डिज़ायरेबल कैरेक्टर होते हैं। It has an extensive and strong root system. और जो हमारा स्टॉक होता है वो Root सिस्टम वाला पार्ट होता है, मतलब नीचे वाला पार्ट होता है लोअर पार्ट, और ये अपर पार्ट होता है scion. It generally is taken from high yielding exotic variety of plants. मतलब जो हमारा सायन होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, हाई यील्ड देना चाहिए, मतलब उसमें जो रिजल्ट आए, जो प्लांट्स की जो वैरायटी होनी चाहिए वो काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। It generally is taken from local variety of plant which is suitable for growth under normal condition. और जो हमारा स्टॉक होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए, ऐसी एक लोकल वैरायटी होनी चाहिए जिसकी जो लोकल कंडीशन में, मतलब अनफेवरेबल या फेवरेबल कंडीशन में वो अच्छे से ग्रो कर सके। Scion provide high and better yield quality yield of flower and fruits. और जो हमारा सायन होना चाहिए वो मतलब ऐसा होना चाहिए कि जिससे कि जो हमारा यील्ड होता है, जो रिजल्ट आएगा, जो प्रोडक्शन आएगा वो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में आए, ठीक है। मतलब फ्रूट्स और फ्लावर वो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूस करे। Scion provide good anchorage and adequate water and minerals to composite plant. और जो हमारा स्टॉक होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए कि जिससे कि उसको आ, मतलब एक एडिक्वेट वाटर मिलता रहे और वो मिनरल्स वगैरह को सायन को वो प्रोवाइड कर सके, ठीक है। और जो हमारा GRAFTING होती है वो काफ़ी कॉमन होती है, स्वीट ऑरेंज में, लेमन वगैरह में, Grape fruit Grape fruit में, इन सब में कॉमन होती है। तो GRAFTING में हमारे टू पार्ट होते हैं, एक Root सिस्टम होता है और एक शूट सिस्टम होता है। तो जो हमारा Root सिस्टम होता है वो होता है स्टॉक, और जो हमारा शूट सिस्टम होता है वो होता है साइकन, सायन सॉरी, ठीक है। Propagation by plant tissue culture. अब जो हमारा लास्ट है वो है टिश्यू कल्चर। टिश्यू कल्चर में क्या होता है? This method include propagation of plant by cutting the cell, tissue and organs. In this method, मतलब देखो हम उसमें CUTTING करेंगे, सबसे पहले तो CUTTING मेरिस्टेमेटिक टिश्यू करेंगे, क्योंकि जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं, सेल होते हैं, वो क्या है, मेरिस्टेमेटिक जो टिश्यू होते हैं वो ग्रोइंग टिश्यू हैं, ठीक है, वो वही तो ग्रो करते हैं। द प्लांट सेल और tissue are cultivated on a sterile medium containing necessary nutrients and hormone. देखो फिर जो हमारे मेरिस्टेमेटिक जो टिश्यू होंगे वो हम एक पेट्री डिश में लेंगे, ठीक है, पेट्री डिश में हम मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो है वो डालेंगे। फिर क्या करेंगे, और वो ऐसे टिश्यू होने चाहिए जो स्टेरिलाइज्ड होने चाहिए। स्टेरिलाइज्ड किसको बोलते हैं? जो फ्री फ्रॉम माइक्रो organism, मतलब बिल्कुल हमारे फ्री हो माइक्रो organism से, उनके अंदर जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होंगे उनमें कोई माइक्रो organism प्रेजेंट ना हो, कोई पैथोजेंस वगैरह ना हो, ठीक है। तो फिर क्या करेंगे हम उस पेट्री डिश में हम वो सारे न्यूट्रिएंट्स डालेंगे, वो सारे न्यूट्रिएंट्स उसमें रखेंगे जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को ग्रो होने के लिए चाहिए, और वो सारे हार्मोन्स वगैरह लेंगे उसमें पेट्री डिश में। A proper medium is important in tissue culture technique, और क्योंकि टिश्यू कल्चर टेक्निक में प्रॉपर मीडियम चाहिए जो प्लांट को ग्रो होने के लिए, जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को ग्रो होने के लिए चाहिए, वो सारे के सारे मीडियम हम उस डिश में ही प्रोवाइड कराएंगे। The the culturing of cells or tissue resulting in the formation of an undifferentiated mass of cell called callus. फिर क्या होगा, देखो वहाँ पे कॉलस बन जाएगा। कॉलस किसको बोलते हैं कि अभी तक जो हमारे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हैं वो इतने ग्रो नहीं हुए हैं कि उनमें डिफ्रेंशिएट हो जाए। मतलब डिफ्रेंशिएट कैसे होगा कि वो leaves वगैरह या फिर Root या फिर stem ऐसे नहीं होंगे। तो जो हमारा कॉलस किसको बोलते हैं, जो अनडिफ्रेंशिएट सेल का मास होता है। जब उसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स वगैरह हार्मोन्स वगैरह होंगे तो फिर वो डिफ्रेंशिएट होना शुरू हो जाएगा। Callus is a first growing cellular mass which is then transfer to another medium for differentiate of plantlets. फिर क्या होगा, जब कॉलस अच्छे से ग्रो हो जाएगा, ठीक है, उसका जो सेल्यूलर मास है वो ग्रोइंग हो जाएगा, फिर उसको हम दूसरे मीडियम में ट्रांसफ़र करेंगे जिससे कि वो डिफ्रेंशिएट हो जाए, मतलब उसमें leaves, Root वगैरह, stem वगैरह वो ऐसे ग्रो होना शुरू हो जाए, डिफ्रेंशिएट होना चाहिए। The plantlets are then transmitted to separate pot or nursery bed and allowed to grow for a definite period of time. फिर हम उनको प्लांटलेट्स को किस में करेंगे, ट्रांसप्लांट करेंगे उनको पॉट्स वगैरह में, ठीक है, कुछ टाइम पीरियड के लिए। The mature plant are then transplanted in the field, और फिर जब वो मैच्योर हो जाएंगे, ठीक है, फिर उनको कहाँ पे लगाएंगे हम, फील्ड में लगाएंगे। तो ऐसे हम टिश्यू कल्चर जो है वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो क्या है, काफ़ी फास्ट प्रोसेस भी होता है, ठीक है।
काफ़ी कम टाइम लगता है और उसमें क्या होता है, जो हमारे टिश्यू कल्चर से जो प्लांट्स आएँगे वो एक डिज़ायरेबल कैरेक्टर आएँगे, क्योंकि हम उसको आ, क्या कर रहे हैं, सबसे पहले जो हम मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ले रहे हैं वो ऐसे प्लांट का ले रहे हैं जो स्टेरिलाइज हो, ठीक है, अच्छी क्वालिटी का हो, और उसको हम प्रॉपर हार्मोन्स, प्रॉपर वो सारी कंडीशंस प्रोवाइड कराएँगे जो एक प्लांट को ग्रो होने के लिए चाहिए। तो जो टिश्यू कल्चर से जो प्लांट जो है वो प्रोपिगेट होते हैं काफ़ी अच्छे होते हैं, ठीक है, हेल्दी होते हैं। तो जो मैंने आपको पढ़ाया, तो Asexual Reproduction मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। तो Asexual Reproduction जो है वो जिसमें single parents का involve होता है, मतलब जो फ्यूज़न वगैरह नहीं होता, फ्यूज़न ऑफ गेमेट्स वगैरह नहीं होते। तो सबसे पहले जो हमारा फिजन है, सबसे पहले जो है वो हमारा फिजन है कि जो एक organism जो है वो अपने बॉडी को स्प्लिट करेगा, ठीक है, अपनी बॉडी को ब्रेक डाउन करेगा पीसीज में, तो उसको बोलते हैं फिजन। फिजन जो है वो हमारा टू टाइप्स का था, एक तो binary fission और एक multiple fission. Binary fission किसको बोलते हैं कि जो organism अपनी बॉडी को टू पार्ट्स में डिवाइड करता है उसको बोलते हैं binary fission. जो binary fission जो होता है वो काफ़ी कॉमन होता है Amoeba, Paramecium, इन सब में। Multiple fission जो है कि जो organism अपनी बॉडी को दो से ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइड करता है, मतलब multiple fission करता है, उसको बोलते हैं, काफ़ी सारे डॉटर सेल्स में डिवाइड करता है, उसको बोलते हैं multiple fission, जो कि काफ़ी कॉमन है। Plasmodium एक पैरासाइट होता है जो मलेरिया कॉज करता है। फिर नेक्स्ट है हमारा वो है Fragmentation, ठीक है। Fragmentation में क्या होता है कि जो एक organism होता है वो अपनी बॉडी के अंदर, उसके अंदर ऐसी एबिलिटी होती है कि उसकी जो बॉडी है वो स्मॉल पीसीज में ब्रेक डाउन होती है, और जो वो एक स्मॉल पीसीज होता है उसको बोलते हैं फ्रेगमेंट। फिर जो वो फ्रेगमेंट है वो अपने parents की तरह ही काफ़ी हद तक ग्रो होएगा और वो भी अपने parents की तरह ही वर्क करेगा। तो ये काफ़ी कॉमन होता है Spirogyra वगैरह में काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है Fragmentation. फिर नेक्स्ट था हमारा Regeneration. Regeneration में क्या होता है कि organism की बॉडी के अंदर ऐसी एबिलिटी होती है कि वो अपनी कुछ पार्ट को क्या कर सके, जो लॉस्ट पार्ट होता है उसको वो दोबारा से रीजनरेट कर सकता है, ठीक है। तो ऐसे प्रोसेस को हम बोलते हैं Regeneration, जो काफ़ी कॉमन होता है Spirogyra, ठीक है, हाइफा, planaria, planaria में काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है क्या Regeneration, जैसे स्टार फिश या फिर लिजर्ड वगैरह में भी होता है Regeneration, कि मतलब जो उनका लॉस्ट पार्ट है वो दोबारा से उसको प्रोपिगेट कर सके, दोबारा से रीजनरेट कर सके, जो कि planaria में काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है। फिर नेक्स्ट था हमारा Budding, ठीक है। Budding में क्या होता है कि जो organism होता है उसकी बॉडी में से आउटग्रोथ होती है, ठीक है, या तो वो बड की फॉर्म में, बड की फॉर्म में वो आउटग्रोथ होती है, फिर वो बड जो है अपने parents से डिटैच होती है और वो भी अपने parents की तरह ही ऐसे ग्रो करती है। तो जो Budding होती है वो काफ़ी कॉमन होती है Yeast में, और फिर एक हमारा क्या है Hydra, ठीक है, और fungi में जैसे Saccharomyces, इन सब में क्या है काफ़ी ज़्यादा कॉमन होती है Budding, ठीक है। फिर उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट था वो है Spore formation, ठीक है, ठीक है, कि जो स्पॉर्स होते हैं वो क्या है हमारे एक सिंगल सेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होती है जो parents से डिटैच होती है।
और फिर क्या है, जो स्पॉट्स होते हैं वो स्पोरेंजियम में क्या है प्रोड्यूस होते हैं, कलेक्ट होते रहते हैं और जब वो काफ़ी ज़्यादा फिल हो जाते हैं हमारे स्पोरेंजियम, फिर ये स्पोरेंजियम जो है वो ब्रस्ट होते हैं और उसमें से स्पॉट्स जो है वो स्कैटर्ड हो जाते हैं, ठीक है। तो जो स्पोरेंजियम है मतलब Spore formation होता है वो काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है Rhizopus में, Aspergillus, Penicillium, इन सब में काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है। और ये हमारा कौन सा Reproduction है, Asexual Reproduction, मतलब single parents इनमें involve हो रहा है। फिर जो वेजिटेटिव जो प्रोपिगेशन होता है वो हमारा कुछ नेचुरल मेथड है, और जो आर्टिफिशियल जो मेथड होता है वो क्या है हमारे CUTTING, जो कि Rose में काफ़ी ज़्यादा कॉमन है, GRAFTING जो कि हमारे Jasmine के जो ट्री होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है, और जो GRAFTING होती है वो उसमें जो साइकन और जो स्टॉक होता है, ठीक है। और टिश्यू कल्चर जो है जिसमें कॉलस होता है जो अनडिफ्रेंशिएट सेल मास होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। That's all for today.